एक बेटा मुख्यमंत्री बनेगा, दूसरा बेटा मंत्री बनेगा, एक बेटी संसद बनेगी। बस उन लोगों का अपना परिवार से मतलब है, किसी दूसरे से मतलब नहीं है।
काफी नाराज लग रहे हैं आप लालू परिवार से।
ये लोग क्या विकास करें, ये लोग विनाश किए हैं। विकास का तो ये लोग हालत नहीं जानते। हाँ, सिर्फ अपना विकास करना ये लोग जानते हैं, जाति का भी विकास नहीं करना चाहते हैं, अपने बेटा का विकास करना चाहते हैं, अपने बेटी का विकास करना चाहते हैं। लालू जी तो सारा खजाना लूट लिए, ए, अब लगे हैं क्या तो, बेटा में नीतीश तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बनाना है। क्या यादव लोगों में कोई पढ़ा लिखा लोग नहीं है कि अनपढ़े को लोग कह रहे हैं कि हम मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री बनाएंगे?
हम्म। अन, अनपढ़ कैसे हैं अजीत जी, अनपढ़ कैसे हैं?
हम्म? जी, अरे नौवा फेल है तो अनपढ़ न है।
अ- अच्छा भाषण देते हैं, सुने हैं अंग्रेजी वगैरह भी बोलते हैं।
अरे भाषण दे देने से नहीं ना होगा सर, पढ़े लिखे व्यक्ति से कभी भी आप बात कीजिएगा ना तो उसके बात और विचार में अंतर हो जाएगा। जो पढ़ा लिखा है उसमें और जो नहीं पढ़ा लिखा है दिल्ली आसमान का अंतर हो जाएगा। अभी तेजस्वी जी कहते हैं कि हम हम विकास करेंगे, नौकरी देंगे। अरे उनके पिताजी लालू काका पंद्रह बरिस थे तो बिहार का नाश कर दिए, अब ये क्या विकास कर, कर पाएंगे? कि प्रशांत किशोर ही एक ऐसा सख्त है जो बिहार की तकदीर और तस्वीर को बदल सकता है, दूसरे किसी में क्षमता नहीं। ये तो हम लोगों को बस साढ़े चार बरिस लोग राज भोगते हैं, पाँच छः महीना रह जाता है तो जात पात का झगड़ा लगा करके और फिर अपना ही लोग वोट लेकर के जीत करके जा करके मलाई चापते हैं। जनता से क्या है मतलब? पहले जो पैंसठ रुपया में ओरिजिनल पाउच मिलता था ओरिजिनल, आज एक सौ बीस रुपया मिलता है धोधवा, जिसको लोग धोधवा कहते हैं, बहुत तक अथियो कहला ना निगरा, उसको देखिए लोग पीते हैं, पीने के बाद किसी का आंख निकल जाता है तो किसी का प्राण निकल जाता है। हमारे मुख्यमंत्री जी कहते हैं, भाषण देते हैं किसी, अरे जो पिएगा वो मरेगा नहीं, संवेदना भी व्यक्त नहीं कर पाते हैं।
मौजूदा सत्ता की अगर हम बात करें, चाहे वो नीतीश कुमार हो, भाजपा हो या विपक्ष राजद हो, इन सबको लेकर के इनके अंदर एक नाराज़गी है और बिहार की स्थिति के लिए अभी इन्हीं पार्टियों को ये जिम्मेदार मानते हैं। साथ ही साथ एक उम्मीद की किरण के रूप में इन्हें जनसुराज दिखाई देती है।
B A, B com, B S C, M A, M com करें विश्व की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी इग्नू से। सॉल्व असाइनमेंट्स और गाइड बुक्स प्राप्त करें। संपर्क करें Mahakal computers, DAV PG college के पास, पंच मंदिरा मोड़ से दाहिने, सिवान।
सिर्फ नाम का सेफ्टी ऑफिसर नहीं, काम का सेफ्टी ऑफिसर बने। सीवान की सबसे पुरानी और विश्वसनीय कोचिंग संस्था GIFSC से। अगर आप बारहवीं पास हैं तो आपको भी सेफ्टी के क्षेत्र में मिल सकती है देश विदेश में अच्छी नौकरी। बारह वर्षों से सफलता का अनुभव रखने वाली इस संस्था से BSc in fire and safety, PG diploma, advance diploma in fire and safety, AYUSH, NEBOSH और सभी कोर्स प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के साथ करें।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Samay Siwan. इस वक्त Samay Siwan की टीम रघुनाथपुर प्रखंड, सिवान जिले का रघुनाथपुर प्रखंड के निक्ती कला पंचायत में हम लोग हैं। यहाँ पर हमारे साथ अजीत सिंह जी हैं, जनसुराज के एक नेता हैं। जनसुराज से काफ़ी लंबे समय से जुड़े रहे हैं। जब से सिवान में इसके जो रचयिता हैं, इस संगठन कहिए, आने वाली पार्टी कहिए, जब से वो सिवान में आए प्रशांत किशोर, तभी से इनका संबंध रहा है। हम इनसे बातचीत करके जानने का प्रयास करेंगे कि इस इलाके में जनसुराज की क्या गतिविधियां चल रही हैं और किस तरीके से यहाँ से यहाँ पर लोगों से जनसंपर्क किया जा रहा है। बहुत बहुत स्वागत बा।
आपका भी स्वागत है और आपके चैनल को भी स्वागत करता हूँ।
अभी परिचय खाली बता दें।
हम अजीत सिंह, पूर्व मुखिया, अभी फिलहाल हम रघुनाथपुर प्रखंड के जन सुराज के प्रखंड अध्यक्ष हैं।
अच्छा, प्रखंड अध्यक्ष हैं आप।
जी जी।
तो थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दीजिए, आप क्या करते रहे हैं, कब से जुड़े हैं?
दो हज़ार एक से राजनीतिक में है, 2001 में राजनीतिक में आए, उसके बाद हम मुखिया बने, तीन बार मुखिया रह चुके हैं और लास्ट में सोलह में जो चुनाव हुआ मुखिया बने, तो उसमें मुखिया संघ के अध्यक्ष भी हम रह रह चुके हैं।
हम्म, हम्म, अच्छा,
जी जी।
जनसुराज में कब से जुड़ा हुआ?
जन सुराज में जब प्रशांत किशोर जी आए सिवान में, तभी से हम जुड़े हुए हैं। पदयात्रा में भी गए हुए हैं, वैशाली भी हम गए थे, पटना में भी बुलाहट था, उसमें भी हम लोग गए थे, उनसे संपर्क हुआ, भेंट हुआ।
राजनीतिक गुरु कौन है आप?
हमारा राजनीतिक गुरु तो कोई नहीं है जी। हम अपने आप राजनीतिक में इसे बात के लेकर के अथी हो गया तो हम राजनीतिक में आ गए।
राजनीति से लंबे समय से आप जुड़े रहे हैं।
जी जी। दो हज़ार
प्रशांत किशोर के साथ जुड़ने का क्या अर्थ माना जाए?
प्रशांत किशोर से जुड़ने का अर्थ यही है, माना जाए कि वो अच्छे व्यक्ति हैं, उनका जो विचार है हम लोगों के विचार से मिलता जुलता है। हम भी जात पात को लेकर के नहीं चलते हैं और उनका भी वही है कि जात पात से ऊपर उठ कर के अच्छा समाज का निर्माण करना है, तब जा कर के बेहतर बिहार का भविष्य बदलेगा।
जात पात से बिहार के लोग, सिवान के लोग जो इस बेस पर वोट देते हैं, आप ये कह रहे हैं, क्या इससे लोग ऊपर उठ करके प्रशांत जी के साथ जुड़ पाएंगे?
एकदम सारे लोग जुड़ रहे हैं, हम लोग क्षेत्र में घूम रहे हैं, सारे लोग प्रशांत किशोर से जुड़ रहे हैं, इसलिए कि सभी लोग जानते हैं जो राजद है और जदयू है सबको लोग नकार दिए हैं। कोई भी व्यक्ति नहीं चाहेगा जो आरजेडी के जो सत्ता को जो देख लिया है, जो जंगल राज को लोग देख लिया है, वो तो वो तो वो घोटने वाले लोग नहीं है। उसके बाद नीतीश कुमार जी भी आए, उनको भी लोग देख लिए हैं, वो तो समझिए कि कमल से लेकर लालटेन पर और लालटेन से कमल पर यहीं जा रहे हैं, उनका मतिये खराब हो गया है। लोग कहते हैं कि वो इंजीनियर है, लेकिन हमको तो उनके शब्द की वाणी से ऐसा लगता है कि एक अनपढ़ भी व्यक्ति जो होगा ना, वो भी जिस प्रकार वो बात करते हैं विधानसभा में, जो बात किए हैं आप लोग देखे हैं, वैसा लोग नहीं कर पाएंगे।
आपके नेता पर कैसे विश्वास किया जाए?
अरे हम देखिए, विश्वास तो करना पड़ेगा ना। और लोगों को लोग, दोनों पार्टियों को लोग तैंतीस बरस विश्वास किए, इस पर भी तो विश्वास करना पड़ेगा ना।
माने कोई आधार तो होना चाहिए।
आधार है इनका, इनका ये है कि इन, इनका आधार है।
क्या आधार है? क्या आधार है?
कहने का मतलब है समाज के बांटने वाले नहीं हैं जी, सभी समाज को लेकर के चलने वाले हैं जी। और समाज बिहार में इनका विकास करने का अलग अथी है। उस कह रहे हैं कि से हम बिहार में पहले देख लीजिए, पहले बिहार में लोग नौकरी करने के लिए आते थे, बिहार में लोग शिक्षा प्राप्त करने के लिए लोग आते थे। आज ये दुर्दशा हो गई है बिहार के कि बिहार के लोग दूसरे प्रांत में जा रहे हैं। तो उनका कहना है कि जब यहीं पर हम, अब जैसे पेंशन का देख लीजिए, हर एक स्टेट में पाँच चार सौ रुपया कहीं नहीं है, एक हज़ार रुपया से कहीं कम नहीं है। इन्होंने अपना ऐलान किया है कि मेरी सरकार आएगी तो हर एक व्यक्ति को अपने सरकारी खजाने से दो हज़ार रुपया पेंशन देंगे। दूसरी बात कि जो यहाँ के लोग जाते हैं रोजगार के लिए बाहर में, वो यहाँ रोजगार के लिए बाहर में नहीं जाना पड़ेगा। जब मेरी सरकार आएगी तो यहीं से बारह हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार रुपया तक का व्यवस्था यहीं पर किया जाएगा।
तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है, पलायन की बात
जी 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 जी
आप कर रहे हैं, ये बहुत बड़ी समस्या है। बिहार के जो लोग हैं इनके बारे में कहा जाता है कि जहाँ ना पहुँचे गाड़ी वहाँ पहुँचे बिहारी।
जी।
दुनिया, देश ही नहीं दुनिया के हर कोने में हर जगह बिहारी लोग आपको मिल जाएंगे। पलायन इतने भयंकर, इतने स्तर, इतने बड़े स्तर पर हुआ है। तो आपके पास कौन सा, आप लोगों के पास, आपके नेता के पास फार्मूला है कि ये पलायन रुक जाएगा, यहीं पर आप लोग दस बीस हज़ार का नौकरी लोगों को दीजिएगा? आखिर आ, क्या ये आप लोग सपना दिखा रहे हैं या इस सपने के पीछे एक पुख्ता आधार है कि मान लिया जाए कि ऐसा हो जाएगा?
कहने का मतलब है कि देखिए, हम लोग पैसा बैंक में जमा करते हैं, जमा करते हैं ना, उसमें तो सत्तर परसेंट हम लोगों को मिलना चाहिए, मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए, लेकिन चालीस परसेंट चला जाता है अदर स्टेट में और तीस परसेंट मिलता है यहाँ। अगर वही सत्तर परसेंट अगर यहाँ पैसा रहेगा तो उससे विकास नहीं होगा, लोगों को रोजगार के लिए पैसा दिया जाएगा तो रोजगार बढ़बे करेगा।
यही लोग क्या करते हैं, खाली लोग बैठे हुए ही नहीं दिखाई दे रहा है कि हमारे स्टेट का पैसा अदर स्टेट में क्यों जा रहा है, उस पर तो विचार करना चाहिए उन लोगों को।
कौन कौन दोषी है इस बात का, आप जिसको कह रहे हैं, किसको कह रहे हैं?
जिसको सत्ता संभालने को मौका दिया गया है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी हैं, लालू जी थे, तो लालू जी तो सारा खजाना लूट लिए। ए, अब लगे हैं क्या बेटा में नीतीश तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बनाना। क्या यादव लोगों में कोई पढ़ा लिखा लोग नहीं है कि अनपढ़े को लोग कह रहे हैं कि हम मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री बनाएंगे?
हम्म। अन, अनपढ़ कैसे हैं अजीत जी, अनपढ़ कैसे हैं?
हुँ? जी अरे नौवा फेल है तो अनपढ़ न है।
अ, अच्छा भाषण देते हैं, सुने हैं अंग्रेजी वगैरह भी बोलते हैं।
अरे भाषण दे देने से नहीं ना होगा सर, पढ़े लिखे व्यक्ति से कभी भी आप बात कीजिएगा ना तो उसके बात और विचार में अंतर हो जाएगा। जो पढ़ा लिखा है उसमें और जो नहीं पढ़ा लिखा है दिल्ली आसमान का अंतर हो जाएगा।
अच्छा, बिहार की समस्या को अगर हम आप आप लोग जैसे देख रहे हैं अभी सिवान की समस्या है, चूँकि हम लोग सिवान ज़िले से हैं तो हम सिवान की भी बात कर रहे हैं ख़ास तौर पर।
जी जी जी।
आपको क्या लगता है कि क्या समस्याएं हैं ये?
अरे तो सिवान में तो बहुत सारी समस्याएं हैं।
जैसे
जैसे मान लें कि आज तक प्रखंड में कम से कम डिग्री कॉलेज होना चाहिए, वो नहीं हुआ। शिक्षा के देख, शिक्षा के विषय में आप देखिए रहे हैं कि विद्यालय में इधर खिचड़ी बट रहा है और कॉलेज में बुझिए कि डिग्री बट रहा है। तो जब अच्छा शिक्षा के व्यवस्था होगा तब न जाकर के सुधार होगा। हमारे प्रशांत किशोर जी का कहना है कि हर एक पंचायत में एक नेतरहाट जैसा विद्यालय हम खोलेंगे जिसमें अच्छा सारा व्यवस्था रहेगा। प्रखंड में खोलेंगे, यहाँ डिग्री कॉलेज होना चाहिए। लेकिन ये लोग कहाँ कुछ किए हैं, कुछ नहीं किए हैं। ये तो हम लोगों को बस साढ़े चार बरिस लोग राज भोगते हैं, पाँच छः महीना रह जाता है तो जात पात का झगड़ा लगा करके और फिर अपना ये लोग वोट लेकर के जीत करके जा करके मलाई चापते हैं। जनता से क्या है मतलब?
फोटोआ तो जनते ना देती है, जात जात पात जनता ही अपने जात के लोग को देख करके वोट देती है।
जी जनता देती है। जी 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 जी।
तो ये जनता की आदत आप लोग कैसे बदल देंगे?
अरे एकदम बदल जाएगा, जनता खुद सोच रही है। अ, सारा लोग यही सोच रहे हैं कि हमारे पास कोई तीसरका विकल्प आए। तीसरका विकल्प था नहीं है, जो तीसरका विकल्प मिल गया है तो सारी जनता में हम लोग घूम रहे, सारी जनता झूम रही है कि अब परिवर्तन होने जा रहा है बिहार में और बिहार का क्या कल पलटेगा। हमको भी पूर्ण विश्वास है कि प्रशांत किशोर ही एक ऐसा सख्त है जो बिहार की तकदीर और तस्वीर को बदल सकता है, दूसरे किसी में क्षमता नहीं है।
अच्छा, बहुत लोग ये कहते हैं कि प्रशांत किशोर तो राजनीतिक रणनीतिकार रहे हैं, भाजपा को बनाए, जदयू को बनाए, छह ठो मुख्यमंत्री बनाए, उधर जाके कहाँ कहाँ, अब मान लिया कि अब उनके विश्वसनीयता की जहाँ तक बात है, अब जिन लोगों को बनाए उन्हीं के खिलाफ लड़ रहे हैं, तो उनकी अपनी क्या विश्वसनीयता है?
जी जी। जी जी जी।
बहुत लोग इस पर सवालिया निशान खड़ा करते हैं।
जी, कहने का मतलब है कि ठीक है, वो बना दिए, मुख्यमंत्री जी नीतीश जी को बना दिए, और उस उनका उद्देश्य कुछ और था, बिहार को बिहार को विकसित, बिहार को विकास करना था, और उसके उल्टा नीतीश कुमार अपना चलने लगे, तो वो आदमी मानेगा नहीं ना मानेगा, वो तो बगावत करबे करेगा। इसलिए कि उनको बिहार को विकास करना है ना, तो बिहार का विकास कैसे होगा? नहीं ना हो पाएगा। उनके साथ में अगर रहते, मंत्री बन जाते चाहे कुछ भी बन जाते, तो बिहार का विकास नहीं हो नहीं ना हो पाता। इसलिए इन्होंने अपना लंगोटा कसा है कि नहीं, बिहार को परिवर्तन करना है तो करके रहेंगे।
चुनाव दो सौ तिरालीस सीटों पर बात चल रही है।
जी जी।
इधर जो राजद के प्रदेश अध्यक्ष हैं जगदानंद सिंह, ये कह रहे हैं कि आप लोग उनकी पार्टी को फोड़ रहे हैं, सब राजद वाले लोग जो है कई इनको बहका बहला फुसला कर आप लोग अपने अपने पार्टी में सदस्य बना रहे हैं संगठन में।
जी। पहला बात जी, पहल का बात तो ये जो प्रशांत किशोर जी जो हम लोग की टीम है दो सौ तैंतालीस सीट पर अपना चुनाव लड़ेगी।
बहुत खिसियाए हुए हैं जगदानंद सिंह। ठीक।
दूसर का बात कि किसी भी पार्टी से समझौता करना नहीं है। तीसरी बात, जगदानंद बाबू कह रहे हैं तो बात सही कह रहे हैं। राजद से लेके बीजेपी से लेके जदयू से लेके सारे लोग आ रहे हैं। कहाँ आ रहे हैं? तो प्रशांत किशोर जी के पास आ रहे हैं। कहाँ आ रहे हैं? तो जन सुराज में आ रहे हैं। हम लोग ना समाज में घूम रहे हैं।
तो वो तो कह रहे हैं कि वो कार्रवाई करेंगे ऐसे लोगों पर।
वो कार्रवाई करने की बातें नहीं है, सारे लोग समझ चुके हैं कि लोग विकास करने वाले नहीं है। ये लोग तो आज तक ये लोग विनाश किए हैं, तो अब क्या विकास करेंगे? अभी तेजस्वी जी कहते हैं कि हम हम विकास करेंगे, नौकरी देंगे। अरे उनके पिताजी लालू काका पंद्रह बरिस थे तो बिहार का नाश कर दिए, अब ये क्या विकास कर, कर पाएंगे? तो सब लोग लेकर के लुटिया डूब गए हैं। आप ही बताइए, हम कहते हैं कि जब से देश आजाद हुआ था तब से, तब उसके बाद भी बिहार सोने की चिड़िया थी। यहाँ क्या नहीं था। प्राकृतिक ने जो संपत्ति दी है, अगर इसी को लोग संभाल करके रखते तो हमको भी पूर्ण विश्वास है कि एक एक व्यक्ति के पास करोड़ों रुपया रहता है। लेकिन सारा खजाना तो लूट गया, लास्ट में चारा भी बचा था वो भी घोटाला कर गए, जिसमें फंसे हुए हैं, जेल भी गए हुए हैं। आप लोग देखिए रहे हैं ये लोग क्या विकास कर रहे हैं, ये लोग विनाश किए हैं। विकास का तो ये लोग हालत नहीं जानते। हाँ, सिर्फ अपना विकास करना ये लोग जानते हैं।
जाति का भी विकास नहीं करना चाहता है, अपने बेटा का विकास करना चाहते हैं, अपने बेटी का विकास करना चाहता है। एक बेटा मुख्यमंत्री बनेगा, दूसरा बेटा मंत्री बनेगा, एक बेटी संसद बनेगी। बस उन लोगों का अपना परिवार से मतलब है, किसी दूसरे से मतलब नहीं है।
काफ़ी नाराज लग रहे हैं आप लालू परिवार से।
हम नाराज हम देखे हैं वो जो जंगल राज था, हम देखे हैं। अरे एक देख निकलना मुश्किल था। अगर रघुनाथपुर पर दवाई लेने के लिए हमारे परिवार का कोई तबीयत खराब हो गया, अगर रघुनाथपुर कोई मोटरसाइकिल से हम भेज दिए तो जब तक वो घर नहीं आता था, हम लोग का धुक धुकी बने रहता था कि दादा वो आएगा, लौट करके आएगा नहीं, और लौट कर भी आएगा तो गाड़ी आएगी कि नहीं आएगी, ऐसा समस्या था। एक डेग चलना मुश्किल था। रोड के विषय में भी आप लोग देख रहे थे, सीवान से अंदर आने के लिए अगर कोई गर्भवती औरत है, अगर उसको गाड़ी से लेकर के चला जाइए तो हमको नहीं लगता था कि वो सीवान जा पाएगी, वो रास्ते में ही डिलीवरी उसका हो जाएगा। ऐसा ऐसा स्थिति था, जंगल राज।
अभी तो नीतीश जी ने सब सड़कें बनवा दी हैं, अब तो सड़कें बहुत अच्छी स्थिति में हैं।
अच्छा एक बात बताइए, सड़क बन जाने से विकास हो जाएगा? जब तक अच्छा शिक्षा का व्यवस्था नहीं होगा, बेरोजगार का व्यवस्था नहीं होगा, स्वास्थ्य का व्यवस्था नहीं होगा, तो सब बेकार न है।
बिल्कुल।
अच्छा, हमारा तबीयत खराब होता है तो हम सीवान जाते हैं, कोई रघुनाथपुर में कोई व्यवस्था है? अभी तबीयत खराब हो जाए वहाँ जाइएगा, वहाँ से डॉक्टर साहब तुरंत रेफर करेंगे सीवान, और सीवान से तुरंत एक दो सुई दे करके और कहेंगे गोरखपुर जाओ तो पटना जाओ। क्या ये व्यवस्था रघुनाथपुर जब रेफरल अस्पताल है तो क्या इसमें व्यवस्था नहीं होना चाहिए? होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? अगर रघुनाथपुर में व्यवस्था रहता है तो हम सीवान आप गोरखपुर या पटना क्यों जाएंगे और क्यों अपना हम पैसा बर्बाद करेंगे? तो गरीब आदमी तो मर रहे हैं, वो लोग तो अमीर है, वो लोग तो कहाँ, वो लोग तो बॉम्बे या कहाँ कहाँ वो लोग जाकर के अपना इलाज करा रहे हो, क्यों क्यों नहीं?
गरीब मारा जाता है।
जी गरीब मारा जा रहा है, गरीब मारा जा। अब देखिए हम नीतीश जी को सारा बंदी कर दिए, बिहार का नुकसान हो रहा है, बीस हजार करोड़ रुपया सालाना नुकसान हो रहा है। उसके बाद शराब बंद नहीं है। पहले जो पैंसठ रुपया में ओरिजिनल पाउच मिलता था ओरिजिनल, आज एक सौ बीस रुपया मिलता है धोधवा, जिसको लोग धोधवा कहते हैं, बहुत तक अथियो कहला ना निगरा, उसको देखिए लोग पीते हैं, पीने के बाद किसी का आंख निकल जाता है तो किसी का प्राण निकल जाता है। हमारे मुख्यमंत्री जी कहते हैं, भाषण देते हैं कि अरे जो पिएगा वो मरेगा नहीं, संवेदना भी व्यक्त नहीं कर पाते हैं। यही कोरोना में देख लीजिए, हम सारे मुखिया लोग अपने सर पर कफन बांध करके आप पूरी जनता की सेवा किए थे। ये लोग आज तक मंत्री विधायक ये लोग आज तक कहीं निकले हैं? दो महीना ये लोग घर में घुसे हुए थे।
आज तक ले कोई कहने का मतलब जो हमारे भाई बंधु जो प्रदेश से आ रहे थे, क्या इन लोगों ने कोई उपाय किया था? नहीं, इधर तो मरने के लिए छोड़ दिया था। अभी भी बिहार को ये लोग मरने के लिए छोड़ दिया कि तुम मरो। चार किलो पाँच किलो अनाज मिल रहा है, उसमें एक किलो खाइए जा रहा है, चार किलो में तुम मरो। और क्या विकास है आप देखिए ना, खाली एक तो रोड से विकास नहीं ना हो, हो सकता है।
अलग अलग पार्टियां हैं, राजद है, राजद का जो इस गठबंधन में इंडिया गठबंधन है, भाजपा एक इतनी बड़ी शक्ति है।
जी। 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 जी।
आप लोग जुमा जुमा आठ दिन, पार्टी बनी भी नहीं है, दो अक्टूबर से आप लोग ऐलान करेंगे और कह रहे हैं कि दो सौ तिरालीस सीट पर लड़ेंगे, या लड़ेंगे तो लड़ेंगे, सरकार भी बना लेंगे।
जी। जी। जी जी।
ये थोड़ा नहीं नहीं ये ओवर कॉन्फिडेंस नहीं है आप लोग का।
जीतेंगे। जी जी जी। ओवर कॉन्फिडेंस नहीं ना है। देखिए हम लोग समाज में, राज्य समाज में रहते हैं, समाज में घूमते हैं।
हाँ हाँ,
हम लोग को समाज में जो चल रहा है, चर्चाएं चल रही है, हम लोग यही चल रही है कि भाई परिवर्तन करना है इस बार।
कहाँ चर्चा चल रही है? हम्म,
कोई ना नीतीश को कोई घोट रहा है और लालू यादव का तो नाम ही नहीं कोई ले रहा है। इन लोगों का इस बार सुपड़ा साफ होगा और फिर प्रशांत किशोर जी जनसुराज ही आएगा, इसलिए कि कोई विकल्प ही नहीं है।
हम्म। रघुनाथपुर विधानसभा के विधायक है हरिशंकर यादव, उनके काम को आप किस तरह से आंकते हैं?
जी जी।
आप भी जनप्रतिनिधि रहे हैं, अभी भी जनप्रतिनिधि के तौर पर लोग आपके पास आते हैं, अपना दुख दर्द करते हैं, लोग बड़ा इस इलाके के प्रेम करते हैं आपसे, उनके काम को आप कैसे देख रहे हैं?
उनको काम को हम क्या देखेंगे? कहने का मतलब जो विधायक जी हैं अपना सही रोल अदा नहीं न कर रहे हैं। 2001 में हमारे साथ मुखिया भी थे। विधायक का क्या कर्तव्य होता है, क्या धर्म बनता है, ये लोग नहीं जानते। जितना भ्रष्टाचार बढ़ा है, अगर एक विधायक तत्पर हो जाए तो क्या भ्रष्टाचार खत्म नहीं हो जाएगा? चाहे प्रखंड हो, चाहे हॉस्पिटल हो, चाहे थाना हो, अगर एक भी विधायक टाइट हो जाए तो पत्ता नहीं हिलेगा। हम लोग मुखिया थे तो पत्ता हिलना नहीं देते थे, और विधायक बने लोग कोई करेगा?
हम्म,
कोई नहीं करेगा, सारे लोग एकदम राइट टाइम हो जाएंगे।
हम्म।
हाँ, एकदम निश्चित रूप से।
अच्छा, अ, बहुत लोग तो ये भी कह रहे हैं कि आप जनसुराज में आए हैं तो आपकी अपनी राजनीतिक महत्वाकांक्षा है, आप चुनाव लड़ने के लिए आए हैं।
जी। जी। जी ना, ऐसी बात नहीं है। हम चुनाव लड़ने के लिए ना ना, हम ना नहीं लड़ेंगे।
नहीं, ऐसी ऐसी बात नहीं है, नहीं लड़ेंगे चुनाव,
हम जनता की सेवा करने के लिए हैं। अगर प्रशांत किशोर जी कहते हैं कि नहीं मुखिया जी आपको चुनाव लड़ना है तो लड़ेंगे, एकदम लड़ेंगे, पीछे हटने वाले नहीं है। लेकिन हम लोग जनता के सेवक है, जनता की सेवा करते हैं।
प्राथमिकता सेवा रहे।
जी जी, हम मुखिया भी थे, पता कर लीजिएगा कि 12 बजे 1 बजे रात का कोई फोन करता था तो जितना कपड़ा पहनने में जितना टाइम लगता हो, तुरंत गाड़ी हम उठाते थे और 12 बजे एक, एक बजे रात में उसके दरवाजे पर पहुंचते थे और जा करके एक सेकाल बिहड़ मामला को हमने सॉल्व किया है रात में जा करके।
आजकल तो मुखिया जी लोग हैं, दिन में समाचार पूछने के लिए लोग नहीं जाते हैं। अरे भैया आप मुखिया बन गए, थोड़ा तो शर्म कीजिए। हैं, दुख में नहीं जाते हैं, सुख में नहीं जाते हैं, कोई जनता से मतलब ही नहीं है। अभी भी हम लोग मुखिया नहीं हैं तो जो एक से काल पंचायती होता है, हम ही हम ही को लोग बुलाते हैं। सारे लोगों को दुख में सुख में हमको मालूम होता है कि फलानवा गुजर गया, तुरंत वहाँ पहुँचते हैं। जो हमसे मदद होता है मदद करते हैं जी।
करते हैं।
उस समय में भी डीलर लोग थे, जो गरीब व्यक्ति था, हम डीलर से पैसा नहीं बांधे थे ना, लोग कमीशन हम लोग नहीं बांधे थे। हाँ ये जरूर है कि आप कह दीजिए कि नहीं मुखिया जी बहुत गरीब आदमी है, हम कहे भाई डीलर साहब जो इसको थोड़ा मदद करना है, इसको बेचारे को मदद कर दीजिए। हम लोग करते। बीपीएल धारी जो नहीं था उसको भी हम हम लोग मदद किए हैं, उसके काम में जाकर के मदद किए हैं, उस आर्थिक मदद किए हैं।
चलिए, आपके जनसुराज जब पार्टी बन जाएगी, दो सौ तिरालीस पर आप लोग लड़ लेंगे, और अगर अगर मान लीजिए कि आप लोग बहुमत में आते हैं तो मुख्यमंत्री कौन बनेगा वो बताइए।
जी जी। जी जी। देखिए, कहने का मतलब है कि अभी तो सर्वो सर्वा हमारे प्रशांत किशोर, परम आदरणीय प्रशांत किशोर जी हैं, लेकिन प्रशांत किशोर जी, प्रशांत किशोर जी का क्या नाम है कि हम इतना छोटा लक्ष्य लेकर के नहीं आए हैं मुख्यमंत्री का न, हम उस दिन समझेंगे कि जिस दिन दूसरे प्रदेश के लोग बिहार में काम काम करना शुरू आना शुरू कर दे रोज रोजगार के लिए, दूसरे प्रांत के लोग यहाँ शिक्षा ग्रहण करने के लिए आए, तब हम समझेंगे कि हमारा बिहार विकसित बिहार हो गया है।
मुख्यमंत्री बनेंगे बनेंगे वो? हाँ। हम्म। आप चाहते हैं कि वो मुख्यमंत्री बने,
अरे सरकार, हम क्यों नहीं चाहेंगे, हम क्यों नहीं चाहेंगे, हम तो चाहबे करेंगे कि भाई वो मुख्यमंत्री बने, प्रधानमंत्री बने, तब बिहार बिहार को चमकाए, उसके बाद तो अगला स्टेज है ही है।
प्रधानमंत्री बने। चलिए, अभी जनता आपको देख रही है, जनता आपको सुन रही है, आपकी बातों को बड़े ध्यान से।
जी जी। अच्छा अच्छा ठीक है।
आप जनता से क्या अपील करेंगे, क्या ऐसी बात कहेंगे कि जनसुराज किस तरीके से अलग है और इस पर विश्वास क्यों किया जाना चाहिए, अपील बताइए।
हम जनता से यही अपील करेंगे कि भाई आप लोग जात पात से जात पात से जात पात से ऊपर उठ करके और जन सुराज के मदद कीजिए, जन सुराज की मदद कीजिए। यही एक विकल्प है, दूसरा कोई विकल्प नहीं है। प्रशांत किशोर ही एक ऐसे व्यक्ति हैं कि जो पूरे बिहार की तकदीर और तस्वीर को बदल सकते हैं, दूसरा कोई नहीं बदल सकता है। हम लोग से बार बार यही अपील करेंगे कि आप लोग इससे ऊपर उठ करके और अच्छा समाज का निर्माण कीजिए, तब जाकर के बिहार का विकास हो पाएगा, अन्यथा पहले ही जैसा था वैसा ही रहेगा। फिर अभी भी लोग बाहर में जा रहे हैं। और अब इस बार आप लोग नहीं समझिएगा तो फिर हम लोगों के जो बच्चे हैं दूसरे प्रदेश में जा कर के फिर वहीं रोजगार का भीख मांगेंगे। तो हम इसे इन लोगों से यही आग्रह करेंगे भाई इससे आप लोग ऊपर उठ करके और जन सुराज की बाहों को मजबूत कीजिए और बिहार में परिवर्तन लाइए, इसमें आपका भी सहभागी रहेंगे।
ठीक है अजीत जी, आपने हमें वक्त दिया, इसके लिए हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं।
आपको भी मैं धन्यवाद देता हूं कि आपने सिवान जिले से आकर के हमारे निखती पंचायत में आकर के अपना जो अनमोल समय दिया, अपना जो कीमती समय दिया, मैं आपको बार बार धन्यवाद देता हूँ।
ठीक है, चलिए, तो अजीत कुमार सिंह, अजीत सिंह, इनकी बातों को आपने सुना।
अजीत।
जो मौजूदा सत्ता है, मौजूदा सत्ता की अगर हम बात करें, चाहे वो नीतीश कुमार हों, भाजपा हो या विपक्ष राजद हो, इन सब को लेकर के इनके अंदर एक नाराज़गी है और बिहार की स्थिति के लिए अभी इन्हीं पार्टियों को ये जिम्मेदार मानते हैं। साथ ही साथ एक उम्मीद की किरण के रूप में इन्हें जनसुराज दिखाई देती है और पूरे विश्वास के साथ जनसुराज के साथ ये हैं। आने वाले समय में अब ये देखना बाकी होगा कि जनसुराज की ये जो बातें हैं वो जनता तक कितना पहुंच पाती हैं, अगर पहुंचती हैं तो जनता उस पर कितना विश्वास करती है। आपने इस वीडियो को देखा, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।